अगर हमारे ड्राइवर और कंडुक्टर्स को टीकेट लग जाएंगे तो उससे ये होगा कि जब ये वहन चलाएंगे और इनके साथ जो सवारियां चड़ेंगी और उत्रेंगी इनकी सेद के साथ-साथ वो उनके लिए भी ठीक है और इससे जो करोना का फैलाव है उसको काफी हद तक हम रुख थाम उसमें कर सकते हैं आप जानते हैं कि किराय में तो अभी विर्दी एक उनिस परसेंट की आवराल सबकी की गई थी लेकिन उसके बाद ये जो लागडाउन है इसके कारण आपको पता है कि थोड़ा सा एकनॉमिक एक्टिविटीज जो हैं वो काफी हद तक रुकी हैं कम हुई हैं और इसी ये टीका करन का अभियान जो है बड़ी जोरो सोर से चलाया है ताकि पहले हम ये टीका करन का कर सकें और उसके बाद जो है वो शायद जल्दी ही अनलाप की प्रॉसस जो है वो शुरू भी हो सकता है सरकार इस पे विचार कर रही है और जैसे ही वो शुरू होगा तो उसके रिलीफ मिलेगी इस में तो हर एक सेक्टर को जो हो करोणा के कारण तो हर हर एक सेक्टर को नुकसान हुओा था और उसके लिए सरकार ने इनके लिए बिजने स्रीवाइवल प्लांड भी एक जो है वो पिछले साल भी इनको कुछ relief मिली थी इस साल भी उनको जो है वो relief मिली है जिस detto मैं कि इनको फिर दो बारा से insurance में सरकार ने 25 व्रुड रुपया नके लिए रखा है जिसमें जो orange Rush inflaciones के तहति को कुछ relief मिलेगी और जो पुरानी गाडियां工 को अगर दे के ये नई गाडियें लेते हैं 15 साल प्लस वाली उसमें भी जो हमने सबसीडी की स्कीम थी सरकार की उसके तहित भी इस बारी भी सरकार ने काफी अच्छा एक अमाउंट रखा है तो ट्रांस्पोर्टर्स को रिलीव तो दी जा रही है लेकिन यह है कि और आल सारे ही भाव तो करोना का पड़ा है यह तो आप सब को पता है इसमें तो कोई छुपी है नहीं लेकिन उमीद की जाती है कि टीका करन के बाद एक्टिविटी भड़ेगी और उसके बाद जो है जो लॉसेज हैं वो कर रिकवर हो जाएंगा